Bhediya starring Varun Dhawan, Kriti Sanon. Bhediya देखने के बाद जब इसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ तब मुझे थोड़ा सा स्माइल क्यों आ रहा है, ये इसका अगर आप रीज़न पूछोगे तो कुछ सीन भेड़िया के मैंने सच्चे दिल से बोलता हूँ, जब मैंने कल क्विक रिव्यू दिया था, क्विक नहीं वो जो स्पॉइलर फ्री नहीं, एक्चुअली वो ट्विटर रिव्यूज़ थे, पब्लिक रिव्यू वगैरह थे, वो देखने के बाद मुझे सच में इस मूवी से कोई भी उम्मीद नहीं थी। मतलब ऐसा लगा यार कि शायद कोई एक्सपेक्टेशन ना ही रखूँ मैं, और मैं सच में बिना एक्सपेक्टेशन के मूवी देखने को गया था। सच्चे दिल से एक बात बोलता हूँ यार, सरप्राइज़ मुझे अच्छा लगा। अब मैं यहाँ पे कोई स्पॉइलर नहीं देने वाला, बट हाँ ये तो आपको ट्रेलर में ही पता है कि वरुण धवन को भेड़िया कैसे काटता है, ऐसा क्यों होता है लेकिन कि भाई उसको भेड़िया काट लिया और उसमें वो भेड़िया आ गया या फिर वो भेड़िया बन गया। उसके लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। अब मैं कोई भी यहाँ पे कुछ भी बताने जाऊँ ना, वो मज़ा ही निकल जाएगा, किरकिरा हो जाएगा आपका। क्या वो <laughs> मतलब पीटर पार्कर वाला स्पाइडरमैन वाला एंगल है उस टाइप का कि भाई उसको काटा मकड़ी तो वो बन गया स्पाइडरमैन, ऐसा ही कुछ है या कोई इन्होंने लॉजिकल रीज़न दिया है, आप ज़रूर देखिए। हाँ, मुझे हंसी इस बात की आई कि वो कुछ सीन थे वो बहुत ज़्यादा हंसते हंसी देंगे आपको, ऐसे नहीं है, लेकिन मैं सच्चे दिल से बोलता हूँ वरुण धवन की जो कॉमेडी है मुझे पर्सनली इतनी पसंद नहीं है, लेकिन इस मूवी में मुझे वरुण धवन का कैरेक्टर काफ़ी अच्छा लगा। मतलब मैं खुद सरप्राइज़ हूँ। मैंने वरुण धवन को और भेड़िया को हमेशा मतलब पहले से ही पॉजिटिव रिव्यूज़ देते आया हूँ मैं इसको, लेकिन ना मुझे ट्रेलर देखने के बाद ऐसा लगा था यार इन्होंने कॉमेडी के नाम पे बहुत ओवर एक्टिंग तो नहीं की। देखो एक बात ज़रूर कहूँगा, एकदम झूठ नहीं बोलूँगा, बहुत सी आ, बहुत से जब भी स्क्रीन पे वरुण धवन आया है और उसने कॉमेडी करने की कोशिश की ना, थोड़ा सा ये हुआ है कि भाई ये ओवर हो गया। हाँ, कुछ सीन्स पे हुआ है, लेकिन कुछ सीन्स सच में हंसा देते हैं आपको। हाँ, उसके लिए मैं डेफिनेटली तारीफ़ करूँगा दीपक डोबरियाल एंड बाकी लोगों के। I hope कि मैंने नाम सही लिया, आ, नाम कभी-कभी <laughs> लेने में गलती भी हो जाती है मुझसे। एंड Kriti सेनन का लुक मुझे थोड़ा नॉट Kriti सेनन मुझे उतना खास नहीं लगा, पर उसका रोल अच्छा था। आ, और ये मूवी के बारे में यार स्टोरी क्या है और इसमें स्पेशल स्त्री स्त्री से ये कैसे कनेक्ट है, आपको डेफिनेटली यही रीज़न जानना होगा आपको, तो डेफिनेटली भेड़िया आप देख सकते हो। और ये मूवी ऐसी नहीं है कि आप ओटीटी पे देखो, आई I mean mean, ये मैं कह सकता हूँ कि ये मूवी देखने के बाद आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने आपका टाइम वेस्ट किया। ये मेरा पर्सनल व्यू दे रहा हूँ मैं, ये सच्चे दिल से मैं मुझे लगता है कि ये मूवी, अब मुझे ये नहीं पता ये कोई कॉपी है या नहीं है, पर मैं एक ज़रूर कहूँगा ये मूवी आपको जो प्रॉमिस देती है ना थोड़ा सा कि भाई स्पेशली मुझे जब से मैंने भेड़िया का रिलीज़ हुआ था ना, एक फर्स्ट पोस्टर आया था एक दो साल पहले, एक उसका टीज़र आया था, अनाउंसमेंट टीज़र, तभी मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था कि स्त्री और रूही यूनिवर्स इस भेड़िया से कनेक्टेड है और भेड़िया के आगे आएगी स्त्री टू, ऐसा बोला गया था। और ये मैं कोई आपको स्पॉइलर नहीं दे रहा हूँ, टेंशन ना लो इतना। आप मूवी देखने के बाद आपको समझ आएगा कि मैंने कोई भी स्पॉइलर नहीं दिए। ये आपको भी पता है कि स्त्री भेड़िया में है। श्रद्धा कपूर का जो कैरेक्टर है, आपने देखा होगा सॉन्ग, उसमें वो थी, ठुमकेश्वरी सॉन्ग I guess. तो हाँ, तो उसमें वो थी, तो ये तो आपको कोई स्पॉइलर नहीं है। पर वो कैसे कनेक्टेड है, क्यों है, या ज़बरदस्ती का इन लोगों ने किया है, उसके लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। मैं कहूँगा मैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार दूंगा। मुझे सबने इम्प्रेस किया और मुझे इस मूवी से एक भी सिंगल भी शिकायत नहीं है। अब साढ़े तीन स्टार क्यों और चार स्टार क्यों नहीं? तो भाई मैं एक बात बोलता हूँ, आप कितना भी मतलब आप इवन Varun के फैंस होने के बावजूद भी मुझे नहीं लगता है कि आप चार, साढ़े चार, पाँच स्टार देना चाहोगे। ये मैंने एक नॉर्मल स्टार रेटिंग दी है। हाँ, मैंने जो एक्सपेक्टेशन की थी इस मूवी से, एक्चुअली ज़्यादा की ही नहीं थी, उससे मैं ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि मुझे लगा यार ऐसा ना हो कि मुझे दो स्टार देने पड़े। डेफिनेटली मूवी ने मुझे बहुत इम्प्रेस नहीं किया, लेकिन एटी परसेंट तो मैं खुश हूँ, एटी, एटी फाइव परसेंट। तो इससे ये बात ज़रूर हो सकती है भाई कि ये एक पॉजिटिव वे है। लेकिन हाँ, और जो लोगों को ये डर था कि भाई रिव्यूज़ के बेसिस पे ये मूवी कैसी जाएगी, तो मैं एक बात ज़रूर कहूँगा, ये मूवी बड़े-बड़े रिव्यूअर्स कैसा रिव्यू देते हैं इसको, उस पर टिकेगी ऐसा कुछ नहीं है। मैंने जो देखा है, बहुत से रिव्यूअर्स ने दृश्यम टू को ख़राब करने की कोशिश की थी, लेकिन उनका बाद में पोपट हुआ था और बाद में उन्होंने रिव्यू चेंज कर दिया, अपनी जो थिंकिंग लेवल ही वही चेंज कर दी। तो भाई आजकल रिव्यूज़ की वजह से नहीं होता है सब कुछ, लेकिन पब्लिक को, पूरे पब्लिक को, ऑडियंस को पसंद आए आनी चाहिए मूवी, तो ही चलती है मूवी। तो मुझे लगता है कि ये मूवी सम how पसंद आएगी, बट इसका सब कुछ डिपेंड करेगा बजट पे। अभी इसका तो बजट वगैरह वाला जो अपडेट है वो बाद में ही दूंगा। अभी मूवी देख के तो मैं खुश हूँ। आपने अगर ये मूवी देखी है तो बताइए कैसी थी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thank you.